ज्ञान धर्म का यहाँ पर उपदेश दिया है कवी भीडितम से ज्ञान भी है, विराकी भी है और तप्त जीवन से भी ज्ञान और विराकी दोनों है यह दोनों धर्म प्रभू के इसमें बताए गए तो जैसे कथा रस्में और प्रभू के स्वरूप में एक थोड़ा अंतर समझना चाहिए कि कथा अम्रत है पर वो अम्रत क्या सिद्ध करता है कि संसार के ताप को निवारन कर देता है संसार का जो दुख है, जन्वर मृत्यू का जो दुख है उसको दूर करता है परंतु प्रभू की प्राक्ति कब होगी, प्रभू के दर्शन कब होंगे, प्रभू के स्वरूपानंद का अनुभव कब होगा इस प्रकार का जो वीरा बक्तों के रदे में हैं, उसको श्रिमत भागवत, कथा, रस्दूर करने में सक्षम नहीं है उसके लिए तो साक्षात प्रभू के स्वरूप की आवश्चक्ता लगेगी तो कथा और प्रभू के स्वरूप में इतना अंतर बता है कि स्वरूप से विरह दूर होएगा और कथा से संसार का दुख वो दूर होएगा संसारिक विशे में देखने सुन्मे शब्द इसपर्ष रूप गंद जो पांच छे बताए गए हैं उसमें हम आसक्त हो जाते हैं अमता ममता में गिर जाते हैं तो तब्तजीवनम के मात्यम से ज्यान के द्वारा ब्रह्म ज्यान के द्वारा सनसार में आ सकती का अभाव कराया जाता है तो यहाँ पर भी संसार से यह जीवन तब तो हो जाता है दुख्य हो जाता है इससे संसार में वेरा के उत्पन होता है और ब्रह्म धर्म ब्रह्म को देखना ब्रह्म ग्यान सब जगे प्रभु विराजमान है सर्वम खल्विदम ब्रह्म के रूप में अखंडम कृष्णवत सर्वम के रूप में इस सभी जगे प्रभु विद्द्यमान एसा उने पर हमारी विशेवों में आ सकती नहीं होईगी इसा शिवल्लब बताते हैं कि यदि इस द्रश्टी से हम देखते हैं कि संसार दुखरूप है सब जगे प्रभु विराजमान हैं प्रभु लीला कर रहे हैं उस द्रश्टी से दिए हम देखते हैं तो हम उन विशेवों में आसकत नहीं होकर प्रभू के दर्शन करेंगे और जहां जहां प्रभू के दर्शन करना सक्षम नहीं हो पाए हमसे संभव नहीं हो पाए वहां वेराग्य को वहां पर लाया जाता है वेराग्य का धर में त्याग करना जहां हम अपने मन को स्थिर नहीं रख पाएं इस बावना से वहां उस चीज का त्याग कर दो ग्यान वेरा की दोनों इसके माध्यम से कभी भी रिड़तम तथा तप्त जीवनम के माध्यम से बताए गए आगे हम चलते हैं कलमशा अपहम कलमश अर्थाद पाप पाप को अपहरन करने वाले निकाल देने वाले दूर कर देने वाले ऐसे भगवत कथारस अमरत एशहा आत्मा अपहत पापमा प्रभू का स्वरूप जिसा बतलाए गया कि प्रभू के स्वरूप से जिनका सहियों हो जाता है उनके समस्त पापों का हरन हो जाता है इसे ही यहां पर भी धर्म रूप पराक्रम रूप वीर तावीर इसका ताथपर यह है अलोक इकता तो कलमशा पर हम से अलोक इकता भी बतलाई और पाप को दूर करते हैं वो बात भी बतलाई कथा रस कि से कि पाप्व का स्वन पाप्व का सिमन्र शिमत्भागवत हमारे दुंदकारी के प्रसंग में हम देखते हैं कि दुंदकारी कितना दुर्भागी था अपने करमों के माध्यम से फसा हुआ था अनेक दुश्कर्म उसने किये थे एक वार उसके घरवालों नहीं उसको मार दिया तब वो प्रेद बन के उपस्थित हुआ अब इतने पाप किये तो प्रेद बनना तो स्वाबावी के है उनके भाई गोकर्ण हुए है उन्होंने शिमत भागवत के मात्यम से उनको श्रमण कराके उनके सब बापों का हरन करवा दिया तथा उनका मोक्ष भी शिमत भागवत के श्रमण के मात्यम से हुआ गया शाद्द के मात्यम से भी नहीं हो पाया ये बात ये महात्मे भागवत के महात्मे में वरनित है वहाँ प्रसिद्ध है इसे ही बगवत नामात्मक स्वरूप शीमत भागवत और अजामिल का प्रसंग भी हम देखें अजामिलादी दो शानाम नाशकोनु भवत्ता वहाँ पर भी बगवत नाम का मात्मि प्रसिद्द कर नारायन नाम से ही उनका उद्धार कराया है पापों का हरण करवा दिया है एक भगवत नाम से ही सब पापों को दबा दिया है तो इसा प्रभू के नामात्मक स्वरूप शीमत भागवत कथाम्रत रस पान का महत्वत यहां पर बताया है दूसरा अलोकिकता अलोकिकता किसे आती है शीमत भागवत भगवत रस को पोशन करती है भगवत रस मतलब बक्ति प्रभू के प्रती हमारा प्रेम हमारा इसमे उसका नाम बगवत रस तो भगवत रस करने से हम को संसार में वेरागय होता है प्रभू के माहतम γ्यान होने से हमको यह मालुम पड़ता है कि हम उनकि अंशे है इसलिए हमको उनकी सेवा करनी चाहिए उनमें एक भाव उत्पन होता है, एक इसने उत्पन होता है क्योंकि इसने उत्पन होने के कई प्रकार बता है देखकर इसने उत्पन होता है, बात करके इसने उत्पन होता है सुनकर भी इसने उत्पन होता है तो यहाँ पर हमने प्रभू को देखा नहीं है, हमने बात भी नहीं कहिए, परन्तु हमने उनके महात्म को सुना है, उनके महात्म को शवन करके हमको उनमे इसने होत्पन्न हो गया तो देखना और उनकी वारताओं को सुनना ये तो कब संभव है शाक्षात कार जब हो तब संभव है जब प्रभू अवतार गिरहन करें जब संभव है परन्तु अनवतार दशा में कथा मृत रस पान के माध्यम से ही प्रभू में इसने उत्पन न हो सकता है ये बात यहां पर अ कि आगे r win Mangalam अаждंग एसा प्रश्ण करते हैं कि भाई इसा प्रवो का हरण तो प्रायस चित्य से भी हो जाता है हमारे अनेक विद्प्रायस चित्य बताये लिए पिर ये ऐसा कोई बुरा काम हो जय को इसा प्रयस Kannu कर लो इतना उक्वास कर लो यह देख लो वो कर लो इसे अनेक प्रकार के प्रायश्चित्य का प्रकार बताया तो प्रायश्चित्य से भी तो पापों का अरण हो जाता है तो कथा क्यों सुने तो वहाँ पर शवन मंगलम शवन से ही जो मंगल है आनंद दायक है विगन को निवारन करके अभिष्ट को देने वाला है वो मंगल स्वरूप है मंगलम मंगलम ब्रजभुवी मंगलम के रूप में प्रभु को जो इस्मरन किया जाता है प्रभु मंगल स्वरूप हैं, सभी बक्ती में जो विगना आते हैं उनको दूर करते हैं और फलात्मिका बक्ती को प्रदान करते हैं, इसलिए वे मंगल स्वरूप हैं, स्वरूप वानन्द को प्रदान करते हैं, इसलिए वो मंगल स्वरूप प्रायश्चित्त में उपवाज करना शारीरिक कष्ट है अनेक प्रकार की बाते हैं और सुनने में अमंगल जैसा लग जाता है इसलिए प्रायश्चित्त से पाप दूर हो भी जाते हैं कुर्ण रूप से नहीं होते परंतु शिमत भागवत कथा रसपान से सब पाप भी दूर हो जाते हैं और सुनने में भी आनन्द आता है क्यों इठाकुर जी का विमल चरित्र है विमल मतलब कोई भी दोशों से रहित मल रहित दोशों से रहित पुर्ण आनन्द परमानन्द को देने वाला एकट बाल लीला किशोर लीला अनेकविद लीला हैं जो हैं वो रस को पूर्ण करने वाली हैं बक्ती रस को बढ़ने वाली हैं प्रभू को प्रति प्रेम उत्पर्ण करने वाली हैं तो इस प्रकार यह शवण मंगल है शवण म आगे श्री मदात अतम के रूप में श्री मत, श्री मांग, अर्थार, श्री युक्तता, लक्ष्मी युक्तता, शोभा युक्तता यहाँ पर बताई गई कहते हैं कि वही शवन मंगल सुनने में आनन्द आना गर में किसी का जन्म हुआ हो, बालक का जन्म हुआ हो तो भी आनंद आता है, खुब आनंद आता है, सब नाचते हैं, कूते हैं, आनंद मनाते हैं, भागवर कथा रस क्यों सुनना, उसमें आनंद मनाएं, तो केते हैं, श्री मत, इसे कोई प्रसंग होंगे, तो क्या होगा, द्रव्य बहुत कर्च होता है, पैसा बहुत कर्च होता लक्षमी चली जाती है, पास में से, आनन तो आपको मिलता है, शमण में आनन तो मिलता है, पर अनन तो लक्षमी पास से चली जाती है, बगवान और बगवत कथा कैसी है, कि जहां बगवत कथा हो, यत्रमत बगता गायांती तत तश्ठा मिनारद, वहां बगवान स्वयम होते जा बगवान स्वयम होते हैं लक्षमी जी स्वयम आके बस जाती है वहां की शोवाही निराली हो जाती है वहां स्वयम लक्षमी का निवास हो जाता है लक्षमी नात का निवास होने से लक्षमी का निवास होना स्वाभाविक यहां पर नाराणदाज जी की बारता का प्रसंग देना उचित होगा जो हमने शौर्ट में समझा था ब्रह्मचारी हुए नाराणदाज उनको पहले कमाने की बहुत हुड़क थी कि मैं खूब कमाऊं चालिश वर्स तक उनने खूब कोशिट करी पर कमा नहीं पाए फिर भगवत क्रपा से ठाकुर जी की सेवा परापत हो गई गुसाइं जी ने उनके उपर क्रपा कर दी महाप्रभु जी ने एवं सेवा में वह तल्दीन हो गए गोकुल चंदर्मा जी की सेवा वे करते आनंद करते अब उनके मन में वेराग्य और संतोष उत्पन हो गया कि द्रव्य से मुझको के लेना देना नहीं ठाकुर जी की सेवा ही ठाकुर जी परम धन है यह धर्म धन ही तो यह धर्म धर्म ही ते पायो जो अमारे अपद में बताया गया है तो धन रूप प्रभुशी कृष्ण स्वयम है अर्थ हमारे प्रभुशी कृष्ण स्वयम है वो भाव वो सिद्धान उनको सिद्ध हो गया इतना संतोष होने के बाद में अब इस प्रकार की गतिविती उनके आउने लगी कि उनको द्रव जाएं जहां तहां द्रव्य उनको मिलने लगा जहां वो बेटते निकल जाता साधान व्यक्ति होता तो मोहीद होके वो द्रव्य को पैसे को ले लेता एकटा कर लेता कि मैं द्रव्य पात्र बंजाओंगा पैसे वाला बंजाओंगा अच्छा मकान को सब यवस्था ची हो जाए परंतु उन्में मंद में संतोश रखा है और कहा है कि ये तो विष्ठा समान है मेरे लिए उपयोगी नहीं है खाकु जिनको बक्ती सिद्द हो जाती है उनके लिए द्धन लोकिक धन नहीं होता हुआ है उनके लिए धन स्वयम प्रभुयौ शी कृष्णशन हो जाते हैं ये फ्लात्मक दशा की बात है हर किसी को साथ में ऐसा नहीं होता है ऐसा करने काम को प्रयास करना है ड़ब इसotta में संच ही होते हैं कि हमको पैसे की खूब इच्छा होती है परन्तु दीरे दीरे प्रभु में जब आ सकती बढ़ जाती है लोकिक में से आ सकती निकलती जाती है जब इस प्रकार की दशा इस प्रकार की अवस्था उसित्थ हो जाती कि प्रभु ही हमारे सर्वस्व धन रूप जब भगवदी दीवद्रश्टी देते हैं तब आचारी दीवद्रश्टी देते हैं तब ठाकुजी दीवद्रश्टी देते हैं तब प्रभु में अलोकिक धनकी हमको इस्फूर्ती होती है जब लीला के दर्शन हमको होते हैं कि गिर्राज जी को रत्न में देखते हैं गुविन कुन को दूद से वरा हुआ देखते हैं तब हो सकता तो यहाँ पर भी श्रीमत अलोकिक लक्ष्मि सहियुक्त प्रकार बताया गया केते हैं कि बही चलो पैसे की बात आप कर रहे हो तो जो राजा लोग हैं अत्वा जो राजनेतिक लोग हैं उनके पास बतो खूब पैसा होता है तो क्यों कथा को सुनें इसी प्रकार की राजनेतिक राज्जिशासन उसमें ही हम आनंद लेवें तो केते हैं आततम एश्वरी धर्म का वहाँ पर निरूपन किया शवनमंगलम से यष्व का निरूपन होकर श्रीमत से श्री का निरूपन होकर आततम से भागवत का कथा रसका एश्वरी धर्म का निरूपन किया गया है तो यहां पर आत्यतम अर्थाप व्याबत है पैसा एक राज्य में व्याबत होता है एक व्यक्ति के पास में होता है ऊसी को उसका लाब मिल सकता है और बाहर और बीतर व्याबत नहीं हो सकता है परन्तु कथा का रस बिलक्षण है यह अंदर भी व्यापत होता है बाहर भी व्यापत होता है अंदर से भी आनंद से पूर्ण कर देता है और बाहर से भी आनंद से पूर्ण कर देता है जब तक अंदर का रस बाहर नहीं प्रकट हो जब तक आनंद की पुर्णता नहीं होता है तो पहले करने के द्वारा अंदर पदार कर वह रस जमा हो जाता है, इस्थित हो जाता है अंदर सब शान्ति आ जाती है रससिक्तता हो जाती है और फिर वो बोलने के माध्यम से बाहर रकट हो जाता है सत्संग के माध्यम से रकट हो जाता है ऐसे बाहर भी दीतर वह व्याबत हो जाता है तो इस प्रकार कथा के कथा मृत के शड़ गुण का हमने अभी च्रवण किया आगे इसी में भुवि ग्रणति ते भूरी दा जनह के रूप में जो महन लोग अलोक एक सिद्धी को देने वाले भूरी दाहा ऐसे लोग जो भगवत कथा को कहते हैं उनके मात्म का वरणन यहां पर किया गया भूरी दाहा जो आपकी कथा को गाते हैं ग्रणतिते भूरी दा जनहा वो बहुत कुछ देने वाले हैं अलोक एक सामर्च देने वाले हैं अलोक एक भक्ती का दान देने वाले हैं यह भूरी दे कोन हैं हमारे यहां शीवलब शीभागवत का रसम अंथन के माद्यम से नवनीत प्रभु शीकishnam की सेवा स्वरुपानंद का लाव यह प्रदान किया है बहुत कुछ देने वाले अर्थास बहुत कुछ क्या है भक्तों के लिए पैशा संवर्द्दि यह बहुत कुछ नहीं है प्रभु की प्राप्ति होना यही बहुत कुछ है तो यहाँ पर बूरी दाह के रूप में शिवल्लब को इस्मर्ण करें प्रभुदाज जलोटा की वारता याद करें वहाँ पर प्रभु पदा रहे हैं शिवल्लब पदा रहे हैं व्रिंदावन में रादा कुंड पर सुबह जल्दी उठकर सब सामगरी सिद्ध हो गई है स्वामनी जी का इस्थल है महाँ पर प्रभु दाज जलोटा सुबह देरी से उठे हैं शिवल्लब प्रभु प्रभु जी सामगरी सिद्ध करके पदार रहे हैं प्रशाद लेना चाहिए वे कहते हैं कि मैंने अभी इस्थनान नहीं किये है श्री महाँ प्रभु जी के आग्या करते हैं कि व्रंदावन का स्वरूप ब्रज का स्वरूप उस समय उनको दाशन कराते हैं ऐसे भूरिद हैं ऐसे बहुत कुछ देने वाले हैं एसे बक्ती का दान करने वाद है ऐसे प्रभू के स्वरूप को समझाने वाद है व्रक्षे व्रक्षे वेणु धाली पत्रे पत्रे चतुर पुजा के रूप में व्रक्ष व्रक्ष में प्रभूशी कृष्ण विराजमान है ऐसे ही पत्र पत्र में भी प्रभू विराजमान ह उसके दर्शन उनको कराए है जहां चर्णार विंदी की रज विराज मान है उससे जल से रज से नहाओ जाहे रज से नहाओ जिससे भी स्ट्नान करो ऐसे ब्रज मंदल का महात्यूं वहां शिवल्लब ने बताया तो ऐसे भूरी दहट बहुत कुछ देने वाले वे लोग हैं जो कि भागवत कतामरत रस्पान कराते हैं यहां साक्षात प्रभुशी कृष्णा अस्यावतार शिवल्लव हैं जो कि हमको बक्ती का दान कर रहे हैं इसलिए उनका अनिसुन्धान इसमें हमको करना चाहिए उरिदा अजना एसा भी एक भाव प्रकट होता है कि जिनका जन्म नहीं हुआ है ऐसे बहुत कुछ देने वाले हर्थात अब प्राकरत जन्म नत्यू के भाई से रहित एसे शिवल्लव एसे मर्यादा मार्ग में देखा जाए तो वेदवियाज जी जन्होंने शिमत भागवत को समादिस्ट होकर टकट किया है तो वे जन्म नत्यू के भाई से रहित हैं और प्राकरत हैं उनका आविरभाव होता है तिरोभाव होता है आचारी चरण अपने ग्रंतों में इस्पष्ट किया है कि जैसे प्रभू शीक्रिष्ण आविर भाव होते हैं और अपने निज़ दाम में पधारते हैं उनकी उत्पत्ति और प्रलय ये नहीं होता है इसी प्रकार जो बक्त अवतार ग्रहन करते हैं उनका भी आविर भाव होता है वो कर्म के बंदन के वश में नहीं होते हैं वे किसी उत्देश्र को लेके पधारते हैं और उस उत्देश्र की पूरती हो जाने पर भगवत आगिया उने पर पुनश्च अस्वधाम पधार जाते हैं तो उनमें लोकिक जन्म और मृत्यू की परिकल्पना नहीं होती वहां के वर आस्वर व्यामों की बात बताईए है आस्वरी लोग जो हैं वो उनके स्वरूप को नहीं देख सकते हैं परन्तु भक्त लोग अपने भक्ती रूपी अंतक करन से उनके स्वरूप को समझ सकते हैं तो भूरी दार जनाहा ये बहुत कुछ देने वाले जो लोग हैं जो जन्मर्मत्यू के बैसर रहीत हैं एसे शट गुरुन यूक्त शीमत भागवत के कथा मृत से है प्रभु हम जीवित हैं आप हम पर कृपा करो अम्रत अरब का वरशन करो नहीं तो हमारा जीवन नहीं हो प कि आपकी कथा आपसे बढ़कर कि आप सामने हो फिर भी आप हमको जीवन दान नहीं दे रहे हैं और आपकी कथा हमको जीवन दान दे रहे हैं परन तो फिर भी कथा और स्वरूप में जो हमने बेद समझा है तो कथा जो है उसके अंदर किसी कि सायक की आवशक्ता रहती है जब फल मिलता है, बोलने वाला है, सुनने वाला है, और जो स्वरूप है, उसमें कोई सायक और किसी के आवशक्ता नहीं रहती है, इस वतनत रूप से प्रभू से स्वरूप आनंद का फल मिल जाता है, ये स्वरूप में और कथा में भेड है, स्वरूप की विशेष्टा है, इसे ही कथा के अंदर और स्वरूप के अंदर द्रवी भूत और घनी भूत का फर्क जैसे लिक्विड और सॉलिडिफाइड रूप घनी भूत मतलब जो रस सब जगे फेला हुआ हो उसको एक जगे कर दिया जाए और उसका अनन्द लिया जाए और द्रवी भूत मतलब वो द्रव के रूप में फेला हुआ है तो कथा के अंदर जो रस है वो द्रव के रूप में समस्त जगे प्रसरित है फेला हुआ है और प्रभू साक्षात गनी भूत रसात्मा स्वरूप है वो स्वयम फलात्मक है सब रस उनके अंदर एकत्रित होकर एक ही जगे इस्तिव तो इसलिए यहाँ पर कथा और प्रभू इन दोनों में समानता इन दोनों के अंदर जो डिफरेंस जो तार्तम्य उसका भी वरणन हुआ है उस माध्यम से कथा का महात्मे कहती है कि कथा तो जीवन दान कर रही है और प्रभू विरह की ताप से तो आप ही निवारन कर सकते हैं इसलिए एक्रपा करके इस विरह का जो अगनी हमारे रदय में प्रजवलित हो रही है इसको आप दूर करें कथा से तो केवल हमारा वीरह से मरण नहीं हो रहा है परन्तु वीरह का ताप तो आपके माध्यम से ही निवरत हो सकता है हैंने कोई माध्यम से निवरत नहीं हो सकता है पदों के माध्यम से भी इसका हम अनुसंदान करते हैं शीमत भागवत के पत शी भागवत सकल गुण खानी श्री भागवेत सकल गुण आए श्री भागवेत सकल गुण आए श्री भागवेत सकल गुण आए सर्ड विसर्ड आए रुपोशन उती मर्शन श्री भागवेत सकल गुण आए पीश प्रहय नुक्ति आशय पूनी ये जत लक्षन को उत्पती तत्व सैग सोजानों ब्रह्मा पुत विसर्ड है सोय श्री भागवेत सकल गुण आए क्रिश्न अनुग्रह पूशन कहिये कर्म वासनाती मानों आचे धर्मन की प्रव्रूती आचे धर्मन की प्रव्रूती जो सो मंतर जान श्री भागवत सकल गुण आए हरी हरी जन की कथा हो या जहां सोई शानों ब्रह्मा आए हरी हरी जन की कथा हो या जहां सोई शानों ही आए जीव स्वत हर हरी ही मती गुण आए सोनी रोद हो ये जान श्री भागवत सकल गुण आए सकल गुण आए जान श्री भागवत सकल गुण आए प्यानी तज अधी माने क्रेश्न जुपावे सोई मूं की कहावे उत्वति पाने प्रनेय खरेसो हरी आशे कहावे सुर्गात हरी की लिलाल की सुर्गात हरी की लिलाल की क्रेश्न रूपत ए जाय श्री भागवत सकल गुण आए यानी सकल गुण आए यामी श्री भागवत सकल गुण आए सुर्दाज जी कत्प शिमत भागवत के खताम रत जो अम्रत रूपी है जीवन देने वाला है बगवत रसका पोशक है बक्ती को देने वाली एसी कत्प अम्रत के महत्म को वर्णन दश्विद लीला के रूप में सर्ग विसर्ग स्थान पोशन उती मनवंतर विशानु कथा निरोद मुक्ती आश्रे के रूप में उनके महाद के रूप में निरोद मुक्ती आश्रे के रूप में